जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel supreme math by Rishi में। जैसा कि आपको पता है कि हाल ही में हरियाणा में सीईटी का एग्ज़ाम 5 नवंबर और 6 नवंबर को हरियाणा में दो शिफ्टों में आपके संपन्न हुए हैं। और जब से एग्ज़ाम हुआ है तब से बच्चे आंसर की का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि हरियाणा के जो एसएससी के चेयरमैन ने कहा था कि आंसर की जो है एक हफ्ते के अंदर अंदर आपकी ऑफिशियल साइट पर अपलोड कर दी जाएगी, लेकिन अभी तक आंसर की नहीं आई है। इस वीडियो में आंसर की से संबंधित एक खुशखबरी लेकर आया हूँ। आंसर की आपकी कब तक जारी हो जाएगी? हरियाणा में जो सीईटी का एग्जाम लिया गया था तो कैंडिडेट कॉपी को उन्होंने क्या किया था, वहीं पर आपको एग्जामिनर ने साथ में जमा करवा लिया था। तो स्टूडेंट का जो क्वेश्चन था कि सर अगर हमें कैंडिडेट कॉपी तो नहीं दी गई, अब आंसर की अगर जारी होती है तो हम अपना स्कोर कैसे चेक कर सकते हैं, ये बच्चों का ये सवाल था। तो आपको इस वीडियो में सभी आपके डाउट क्लियर करने वाला हूं। आपको कैंडिडेट कॉपी कैसे प्राप्त होगी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले बात करते हैं आंसर की के बारे में। तो आंसर की आपकी अभी अभी हमें पता चला है कि 20 नवंबर तक आपकी जो है वो आंसर की आने की पूरी संभावना है। 20 नवंबर से आपकी पहले पहले यानी कि इस हफ्ते में आपके आंसर की ऑफिशियल साइट पर अवेलेबल आपको हो जाएगी, आप अपना स्कोर चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि कैंडिडेट कॉपी की। जब आपके आंसर की HSSC द्वारा जारी की जाएगी तो आपको कैंडिडेट कॉपी आपको मिल जाएगी। OMR सीट को स्कैन किया जाएगा, आपको कैंडिडेट कॉपी डाउनलोड करने का भी आपको ऑप्शन दिया जाएगा। जिस कैंडिडेट का जो कोड बनता है वो अपना कोड लगाकर उसमें अपना चेक कर सकता है। कैंडिडेट कॉपी को भी वहाँ से आप अपलोड डाउनलोड कर सकते हो। तो आंसर के साथ ही आपको कैंडिडेट कॉपी को जो है डाउनलोड करने का ऑप्शन साथ दिया जाएगा। सीईटी क्वालिफाई को लेकर सभी बच्चे एक साथ सहयोग कर रहे हैं। अपनी बात को जो है ना जो है अपने क्षेत्र के हल्के, जो अपने हल्के का है, अपने क्षेत्र का जो एमएलए है उसको ज्ञापन सौंपने का काम कर रहे हैं। आने वाले जो नौ जनवरी जो डेट दे रखी है सीईटी क्वालिफाइंग नेचर को लेकर, इससे भी जो है ना आपको जो है ना ये सीईटी जो क्वालिफाइंग नेचर होना है ये आपके हक में ही आपका फैसला होगा। कोर्ट भी इस बात से को लेकर सहमत है और हरियाणा में जो है HSSC के जो चेयरमैन है वो भी इस बात को मानते हैं कि सीईटी को क्वालिफाइंग नेचर का होना चाहिए। कहने का मतलब है यानी जनरल कैटेगरी के जो 50% जो परसेंट यहाँ पर दे रखे है क्राइटेरिया और रिजर्व कैटेगरी का जो 40% एरिया यहाँ पर दे रखा था, यानी कि जिनके 50% जनरल में 40% अगर किस में आते हैं, जनरल कैटेगरी में आते हैं, तो ये सभी बच्चे क्या है ये एग्ज़ाम में बैठ जाएं। एस टेट सी टेट की तरह एग्ज़ाम में जो है ये बच्चे जो है ना अपीयर हो सकें, इसके लिए कोर्ट केस लगा हुआ था। तो आपको जो है ना घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका सीईटी क्वालिफाइंग नेचर का हो जाएगा। 9 जनवरी को सुनवाई है और आपके हक में आपका फैसला होगा। सभी कोचिंग इंस्टीट्यूट और जितने भी हमारे जो इंस्टीट्यूट हैं या जो भी हैं टीचर हैं, सारे हम सभी बच्चों के साथ हैं और आपके जो है ना हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। किसी भी प्रकार की अगर मतलब ये मानकर चलो आप जो है ना अपनी पढ़ाई को नहीं छोड़ना है, कंटिन्यू रखना है। जितना भी आपने सिलेबस किया है उस सिलेबस को आप एक बार रिपीट कर लें और दोबारा से अगर जो बच्चा रेगुलर जो है ना तैयारी कर रहा है वो अपना रेगुलर करते रहें। किसी भी जो है कोचिंग सेंटर पर आप जो भी जो है ऑनलाइन स्टडी करते हैं या चाहे ऑफलाइन करते हैं तो अपनी पढ़ाई को ना छोड़ें, अपनी पढ़ाई को सुचारू रूप से करते रहें। सीईटी क्वालिफाइंग नेचर का हो जाएगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो सभी बच्चों को wish you all the best. मिलते हैं अगली क्लास में। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहना।